हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, कैसे सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे, सब हेल्दी होंगे, फिट होंगे और वर्कआउट कर रहे होंगे। अपने डीपी में राउंड वाला जो सर्कल होता है वहाँ पे आप कलरफुल सर्कल, गोल्डन सर्कल, किसी भी टाइप का सर्कल जो भी आपको पसंद हो, जो, जो भी कलर आपको पसंद हो, चाहे वो ब्लैक हो, चाहे वो वाइट हो, चाहे वो कलरफुल हो, चाहे वो रेनबो कलर हो, चाहे वो गोल्डन हो, कोई भी कलर, येलो कलर आप कैसे लगाएंगे ये वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। ट्रिक पसंद आया तो लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो देखते देखते आप भूल जाते हो सब्सक्राइब करना, और वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर करना। और इंस्टाग्राम में भाई को अभी तो फॉलो नहीं किया है तो जाके अभी फॉलो कर दो। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। आप कोई भी कलर अपने डीपी में कोई भी सर्कल लगाना चाहते हैं, जो भी आपका कलर हो। मैं जैसे अभी पिक्साबे में जाता हूँ, यहाँ से मैं कोई भी कलर चूज़ कर लेता हूँ अपने डीपी के लिए, जो मैं राउंड सर्कल लगाना चाहता हूँ। ठीक है, राउंड में वो जब मेरा फोटो रहेगा बीच में और सर्कल में जो है वो कलर दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गोल्ड। गोल्ड लिख देने के बाद यहाँ से जो भी है आपको, आपको जो भी चॉइस है उसे आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं इस वाले को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करके मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा और नीचे में यहाँ पे थैंक यू लिख दूँगा ऑनर को, जिसने भी ये एट्रीब्यूशन किया है। ठीक है, उसके बाद में हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद में आपको पिक्सल लैब एप्लीकेशन जो है आपको ओपन करना है। आपके पास अगर ये एप्लीकेशन नहीं है तो आपको प्ले स्टोर से आसानी से मिल जाएगा। ऐसा इंटरफेस रहता है, आपको सिंपली लिख देना वहाँ पे जाके पिक्सल लैब, डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद में कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा आपके पास में। ठीक है, इसको इस पर टेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ से डिलीट पे ऊपर में क्लिक करके यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। रेटियो ऊपर में यहाँ से थ्री डॉट पे सेलेक्ट करके आप यहाँ से इमेज साइज सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अभी हम इसको profile picture स्क्वायर पे ही रहने देते हैं। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके ट्रांसपेरेंट पे क्लिक कर देंगे, ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। उसके बाद में हमें इस प्लस वाले पे क्लिक करना है, करके इस फ्रॉम गैलरी पे जाना है। फ्रॉम गैलरी पे जाकर हमको इस गोल्डन कलर को जो हमने डाउनलोड किया था वो चॉइस कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे सर्कल वाला जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करके इसको यहाँ से रेड क्लिक कर देना है। उसके बाद में हमें इसे इस तरीके से बड़ा कर देना है। बड़ा कर देने के बाद में और भी कोई यहाँ पे आप बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं, ठीक है, कोई भी बैकग्राउंड, चाहे वो कलर हो, चाहे वो स्काई का हो, चाहे वो ट्रीज का हो, चाहे वो कुछ भी हो, आपको वो सेलेक्ट कर लेना है। आपने डाउनलोड करके रखा होगा, तो जैसे कि मैंने एक डाउनलोड करके रखा है, मैं उसे यहाँ से प्लस पे क्लिक करके मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद में फिर से इसी तरीके का इंटरफेस आएगा। आपको फिर से इस सर्कल पे क्लिक कर देना है, राइट करके इस पर राइट क्लिक पे क्लिक कर देना। देखिए यहाँ पे सर्कल हो गया, ठीक है, फिर से इस राइट क्लिक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको इसे इस तरीके से बड़ा कर लेना है।
बड़ा करने के बाद में आपको इस तरीके से बड़ा कर लेना है, ठीक है। और यहाँ से आपको सेट कर लेना है कि आपको कितना जो बॉर्डर है वो कितना थिक चाहिए, पतला चाहिए या फिर मोटा चाहिए, आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं इस इसे इतना ही मैं रखता हूँ। तो ये मेरा बॉर्डर भी गोल्डन सेट हो गया और ये थंडर वाला जो बैकग्राउंड है ये भी सेट हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे अपना फ़ोटो ऐड करेंगे। प्लस पे क्लिक करके हम फ्रॉम गैलरी पे जाएंगे। जाने के बाद में यहाँ से पीएनजी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेंगे। पीएनजी फ़ोटो क्या आपको नहीं मालूम है तो जाके आप मेरे प्लेलिस्ट में देख लेना, ठीक है। पीएनजी फ़ोटो मतलब आपका जितना भी बैकग्राउंड है फोटो का वो रिमूव किया हुआ रहता है। जैसे कि ये मेरा फोटो का बैकग्राउंड है, ये रिमूव किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद में फिर से आपको इस सर्कल पे क्लिक कर देना है। सर्कल पे क्लिक करके आपको यहाँ से सर्कल अगर आपको सेट करना है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से मैं इसे रखता हूँ, ओके। या फिर आप इसको इतना ही रहने दे सकते हैं, मैं इसे इतना रखता हूँ, ठीक है। उसके बाद इस राइट क्लिक पे क्लिक कर देता हूँ। करने के बाद में यहाँ पे देखिए ये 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 भी सर्कल शेप का हो गया, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, इसे हम बड़ा करेंगे और इसे हम अपने इस बॉर्डर जो लाइन है उस पर हम इसे सेट करेंगे इस तरीके से, ताकि देखने में फ़ोटो थोड़ा नेचुरल लगे, ठीक है। अभी देखिए ये फ़ोटो ना कि इस फ्रेम से बाहर भी नहीं है, ना ही इस फ्रेम से आउट है। सो ये फ़ोटो कितना अभी अच्छा लग रहा है, ठीक है। आप चाहे तो इस फोटो को और थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको इस थ्री डॉट पे जाना है। आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको एक्सपोर्ट इमेज पे क्लिक करना है। यहाँ से जो पीएनजी वाला ऑप्शन है, इस पीएनजी को आप जेपीजी कर देना। पहले पीएनजी में सेव करके देखना, अगर पीएनजी में सेव हो जाता है तो ठीक है, अगर पीएनजी में सेव नहीं होता है तो आपको जेपीजी फॉर्मेट में सेव करना है, ठीक है। उसके बाद हम इस सेव टू गैलरी पे क्लिक करके इसे सेव कर लेंगे। ऐड आएगा, ऐड को आपको डिस्कनेक्ट कर देना है, ओके। उसके बाद हम जाएंगे अपने facebook में। सो देखिए यहाँ पे मैंने एक फ़ोटो लगा के रखा, डीपी लगा के रखा, इसका जो सर्कल है वो कलरफुल है। इस फोटो को हम यहाँ से चेंज करेंगे, अपना डीपी चेंज करेंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम इस पे इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करके सेलेक्ट profile picture पे जाएंगे। उसके बाद में जो फोटो हमने यहाँ से अभी सेव किया था उसे हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करके हम यहाँ से सेव कर देंगे। सो देखिए यहाँ पे शायद ये थोड़ा सा आ, कटा हुआ है। फिर से हम जाएंगे पिक्सल लैब में, इस फोटो को फिर से यहाँ पे थ्री डॉट पे कर क्लिक करके एक्सपोर्ट इमेज पे जाएंगे। पीएनजी फॉर्मेट में हम इसे सेव करके देखते हैं, सेव टू गैलरी करते हैं। ये सेव हो चुका है। फिर से हम जाएंगे facebook में और फिर से हम बैक जाएंगे। बैक जाके हम फिर से बैक जाएंगे, बैक जाके फिर से इस कैमरा पे क्लिक करेंगे, फिर से सेलेक्ट profile picture पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से हम इस फोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। सो देखिए ये फोटो अभी पूरी तरीके से अच्छी तरीके से ये सेव हो चुका है। उसके बाद हम इस सेव पे क्लिक कर देंगे। सेव पे क्लिक कर देंगे। देखिए अभी जो हमारा profile picture है गोल्डन सर्कल के साथ यहाँ पे शो हो रहा है। सो इसी तरीके से आपको जितना भी फोटो है, जितना ही फोटो आप सर्कल लगा सकते हैं, बस यही मेथड आपको अप्लाई करना है जैसा मैंने बताया शुरू से लेकर लास्ट तक पिक्सल लैब का जो मैंने अभी ट्यूटोरियल दिया आपको, इसी तरीके से फॉलो करना है। कोई भी बैकग्राउंड, कोई भी कलर आप सर्कल में लगाना चाहते हो तो इसी तरीके से लगाना। पहला लेयर गोल्डन है, दूसरा लेयर, दूसरा लेयर जो है ऊपर में जो बीच में जो बैकग्राउंड है वो थंडर का है, और उसके बाद में तीसरा लेयर जो है वो है मेरा फोटो, ठीक है। इसी तरीके से अप्लाई करना आपको। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अभी कर दो, और वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना, और इंस्टाग्राम में फॉलो करना मत भूलना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, और comment बॉक्स में comment करना कि ये ट्रिक कैसा लगा। सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है और लाइक बिल्कुल फ्री है, तो लाइक करने में कंजूसी मत करना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ताकि जितने भी वीडियो को नोटिफिकेशन है ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहे। और कोई सवाल हो तो आप डीएम कर सकते हैं मुझे इंस्टाग्राम में, और comment बॉक्स में भी आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं उसकी हेल्प करने की जो कोशिश ज़रूर करूंगा दोस्तों, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। This is munureshsagar technical track checking out. मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय।